मानव शरीर की संरचना बहुत जटिल है जिसे समझ ना हर किसी के बस का काम नहीं आज साइन्टिस्ट इसे लगतार जानने के प्रयास में लगे हुए हैं हमारे शरीर में कई चौका देने वाली शक्तिय हैं जिनसे हम अंजान हैं क्या आप जानते हैं दोस्तों मंडे हमारे लिए कितना डेंजरस देन होता है या हमारे पेट का हैड्रॉलिक असेड ब्लेड भी पचा सकता है तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में हमारे ही शरीर की कुछ ऐसी शक्तियों के बारे में क्या आप जानते हैं कि अगर हमारे शरीर की सारी वेंस या धमनियों को जोड़ दिया जाय है तो इसके लंबाई 97,000 किलोमेटर सोचिया जबकि प्रित्वी की टोटल परिदी याने की सरकमफरेंस मात्र 40,000 75 किलोमेटर है मतलब एक वएस के इनसान के कुल वेंस पूरी प्रित्वी को धाई बार लपेट सकती हैं फर्स कीजिये किसी पंप को एक किलोमेटर दूर तק पानी पहुचाना हो तो उसे कितिनी होर्स पावर का होना चाहिए और 1000 किलोमेटर दूर तक पानी ले जाना हो तो शायद एक विशाल का आए पम्प भी कम पढ़ जाएगा तो सोचो ये हमारा दिल एक छोटा सा कुद्रती पम्प हमारे शरीर की टोटल 97,000 किलोमेटर फेंस में लगतार खोन पहुचाता रहता है जन्म से लिकर मृत्यू तक वो भी बिना रुके बिना ठके है ना कमाल की चीज़ दोस्तो हमारा दिल एक दिन में करीब एक लाख बार धड़कता है और दिल का पम्पिंग प्रेशर इतना आधिक होता है कि ये हमारे खोन को 30 फिट उचाओ चाल सकता है स्विडिश साइंटिफिक रीसर्च की मताबिक हमें हार्ट अटैक का सबसे ज़्यादा खत्रा मंडे के दिन होता है और सबसे कम सैटरडे के दिन देख लो भाईयो नमबर टू ब्रेन टेकसेस उनिवरसिटी के वैग्यानिकों ने ये स्टड़ी किया है कि हमारा दिमाग एक बीटा बाइट जितने मेमरी स्टोर कर सकता है मानो दिमाग इतना जटिल है कि वो सोयम अपने आप में एक ब्रहमान के बराबर है हमारा दिमाग पात साल की उमर तक 95 प्रतिशत बढ़ जाता है और 18 साल तक 100 प्रतिशत नमबर टी बोन्स हमारे जन्म के वक्त हमारे शरीर में कुल 270 हड़िया होती हैं लेकिन वैस कोने के साथ साथ कुछ हड़ियां आपस में जोड़कर 26 हो जाती है मानो शरीर की हड़ियां कंक्रीट से भी ज्यादा सक्त होती हैं हमारे शरीर की सबसे मजबूत हड़ि हमारे जंगो की फीमर बोन है और शरीर की सबसे लंबी हड़ि भी यही है जो एक स्टील की पाइप से भी ज्यादा मजबूत होती है सिर्फ हमारी खोपड़ी ही उन 30 अलग-अलग हेड़ियों से मिलकर बनी होती है जिनसे हम प्यार करते हैं उन्हें देखते ही हमारी आखों की पुतलियां फैलने लगती और जिनसे हम नफरत करते हैं उन्हें देखने पर भी यही होता है हमें प्यार भी दिमाग में अक्टिव होने वाले केमिकल्स के वज़े से होता है, प्यार में पढ़ने वाले व्यक्ति के दिमाग में डोपामिन और सेरोटोनिन बढ़ जाता है